नमस्कार दोस्तों सागत करता हूँ आप लोग का सिधारत लाइक परवार में मेरे नामे सिधार सुकला मैं कर रहा हूँ आपना माश्वर्स प्रॉम एनाइटी तिर्ची आज एक और वीडियो जवर्जस तरीके से हम आपके लिए लेकर आ गए है आज हम बात करने वाले हैं what is mtech project बहुत सारे लोगों mtech करने तो आ गए है पर उन्हें यही नहीं पता कि mtech का project क्या होता है क्या करना होता है इस project में और उस चीज़ के लिए पूरे एक साल तक परेशान रहते हैं बहुत अच्छी बात एक को seniors बहुत जादा help कर देते हैं पर कई colleges में क्या होता है उनका seniors से interaction नहीं हो पाता है और उन्हें पता ही नहीं चल पाता है तो आज मैंने सोचा क्यों ना एक full video इसी की उपर लेकर आया जाए पहले बात करते हैं Mtech project कब स्टार्ट होता है आप देख सकते हैं Unacademy लेकर आया है All India Mock Test for Gate 2022 यह होने बाले हैं Every Sunday January 2 से लेकर 30 January तक तो आप अपनी तयारी को boost करिए और यह Mock Test दीजिए और enroll करने के लिए link description में है जाईए मेरा code यूज करिए 12 जन्बरी को सुबा 11 बजे यहां पर हो रहा है combat test जहां पर 60 मिनट में 20 कोशन आने बाले हैं 5 ब्रांचिस के लिए होगा यह आपकी preparation just करने में आपकी बहुत जादा मदद करेगा यह free of course तोने बाला है इसको भी enroll करने की link हमारे description में already giving है इसके सासद आपको यह बहुत सारे इनाम मिल सकते है वो student जो नोंने ESE मेंस को clear किया है और interview देने जा रहे हैं उनके लिए unacademy लेकर रहे है end game interview guidance program यहां पर आपके mock interviews ले जाएंगे और आपको इंडिया की जो best जो नोंने already ESE को crack किया है जैसे bundle sir प्रवीन कुलकरणी sir आप लोग की help करने वाले आपर कुछ new batches भी start हुए हैं 2023-2024 के लिए 19 January 2022 से आप यह batches की complete list यहां पर देख सकते हैं सारी links already description में हैं मेरे code को use करेंगे जहां जहां payment करना होगा वहां 10% का directly off मिल जाएगा और बाकी जितने भी mock test है आपको वहाँ पर free enrollment मिल जाएगा मेरे code की through तो जाइए और अपनी preparation को boost करिए जब आप M-Tech करते हो और अपना first and second semester complete कर लेते हो उसके बाद आपकी third semester से आपको M-Tech का project करना होता है M-Tech project के time पर आपको किसी भी तरीके का exam, किसी भी तरीके का subject नहीं पढ़ना होता है वो already आप 10 subject पहले ही अपने first and second semester में पढ़ चुके हैं यहां पर सिर्फ आपको M-Tech project करना होता है सबसे पहले हम बात करेंगे क्या हमें पूरे third semester, fourth semester M-Tech project करना होता है हाँ, हमें दौनों semester M-Tech project करना होता है देखिए, कुछ लोगों के क्या होता है, project काफी बड़े होते हैं तो वो लोग क्या करते हैं, third semester project का half part करते हैं और fourth semester half part करते हैं कुछ लोगों के project बहुत छोटे होते हैं तो वो लो क्या करते हैं, 3rd semester में एक अलग project करते हैं और 4th semester में एक अलग project करते हैं तो आप इस तरीके के इसको categorization में समझ सकते हैं अब हम आपको प्रोजेट को 5 तरीके में categorize कर देंगे यहाँ पर किसी भी college के अंदर 5 अलग-अलग type के project होते हैं सबसे पहले प्रोजेक्ट होता है, जो project आपको अपना guide देता है आप क्या करते हो, जब आप अपना 2nd semester complete करते हो उसके बाद आप अपने बहुत सारे department के professors को approach करते हो आप उनके पास जाते हो, आप उनकी profile देखते हो, online आप देखते हो, वो किस area of interest में क्या काम कर रहे हैं अगर आपका area of interest, उनके area of interest से match करता है तो आप उनके पास जाते हो, और उनसे बात करते हो, कि sir, मेरा area of interest ये है मैंने देखा कि आप इस area of interest में काम कर रहे हैं क्या मेरे लिए कोई project है, तो क्या होगा, professor आपको बता जेंगे, देखो बेटा, मैं इस चीज़ पर काम कर रहा हूँ, तुम भी कर सकते हो तो वो एक lab project हो सकता है, ठीक है, तो मतलब lab में जाके experiment करना, अलग-अलग type के experiment perform करना, ये हो सकता है आप गए, आपने guide के lab का project लिया, और guide के according, guide आपको guide करता रहेगा पूरे साल, आप उसके according अपना project complete करते रहेंगे इसे बोलते हैं, guide के द्वारा दिया हुआ project, तो ये हो गया project type 1 second project आता है, industry sponsored project, आप क्या करते हैं, किसी professor को approach करते हैं, लेकिन वो professor किसी industry का project कर रहा होता है तो वो कहता है, देखो बेटा, मेरे पास lab project तो available है, पर मेरे पास एक industry sponsored project भी available है क्या तुम उसे करना चाहोगे, industry क्या होती है, industry में एक R&D center होता है वहाँ पर वो R&D क्या कर रहा होते हैं, किसी product को बना रहे होते हैं तो आपको वो professor की उनको help रहती है, professors को भी काफी काम रहता है तो उसके लिए वो Mtech student को अपने student की तरह रखते हैं, ठीक है तो आप क्या करेंगे, आप professor की मदद करेंगे, उस R&D में उस product को बनाने में तो क्या होगा, इसमें क्या होता है, आपका stipend fix नहीं होता, कि आपको 12,400 रुपे ही stipend मिलेगा आपका stipend बड़ भी सकता है, industry sponsor project में यही होता है, कि आपको 12,400 से भी जादा stipend मिल सकता है तो ये एक type का industry sponsored होता है, लेकिन ये बहुत जादा नहीं होते हैं, बहुत ही कम होते हैं, बहुत ही limited होते हैं और इसमें आपको अपना पूरा 100% देना होता है, क्योंकि यहाँ पर गलती बिल्कुल भी बर्दास नहीं की जा सकती है अगर आपको research oriented है, तो उनके लिए industry sponsored project बहुत जादा अच्छे होते हैं हर प्रोजेक्ट क्या होता है, जहाँ पर जो आपका guide होता है, और आप एक co-guide ले सकते हैं co-guide कैसा हो सकता है, दूसरे department का हो सकता है, किसी industry का हो सकता है जैसे कि मेरा एक दोस्त है, उसको एक अलग जो PSU है, उधर से उसे data मिला हुआ है वो PSU के एक जो head manager है, वो उसके co-guide की तरह काम कर रहे है और जो उसके guide है, जो प्रोफेसर को अलोट हुआ है, जिनका वो project कर रहे है तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप industry के data को अपने lab project के साथ या अपने project के साथ mix करके काम कर सकते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, कि आपको industry का भी experience मिलता है और अपना lab का भी experience मिलता है और ये project बहुत ज़्यादा unique होते हैं तो ये सारे project बहुत अच्छे होते हैं ये आपके career को बहुत ज़्यादा growth दे सकते हैं तो इन projects को बहुत ज़्यादा seriousness तरीके से किया जाना चाहिए ये third project का type होता है fourth project का type क्या होता है आप क्या करते हैं, आपने professor की help लेते हैं और जो बड़ी-बड़ी organizations हैं जैसे Tata Steel हो गया, DMRL हो गया, Ordnance Factory हो गया, Sale हो गया, भेल हो गया आप यहाँ पर directly project करने चले जाते हैं, जैसे कि आप लोग BTEC में एक summer training करते हैं उसी type से एक internship होती है लेकिन ये internship unfaid होती है जिसके लिए आपको government already 12,400 रुपे दे रहा होता है उन organizations में जाते हैं वहाँ पर जो project चल रहे होते हैं उसी project में अपना contribution देते हैं वो भी guide की help से होता है लेकिन यहाँ पर ये जो project है ये कोई sponsored project नहीं होता है आपको as a intern भेजा जाता है तो आप क्या करते हैं वहाँ जाते हैं, पूरे 6 महिने एक साल जो भी आपको करना होता है वहाँ सीखते हैं और उसी से अपना project का जो thesis work होता है last में वो आप submission करते हैं यह हो गया 4 type का project जो आप campus के बाहर रहके करते हैं इस type का project आता है internships, internships क्या होती है कि बहुत सारी सर्केटल ब्रांच की internship 3rd semester में ही लग जाती है जिनकी internship पूरे 1 साल की होती है बहुत सारे बच्चों की internship होती है 4 semester न स्टार्ट तो बच्चे क्या करते हैं दोनों के लिए बता देता है आपकी जो internship है जिसे कि आपका placement हो गया है यह आपको PPO मिला है तो आपको क्या होता internship offer होती है तो आप जो internship होती है वो कहीं न कहीं आपके department से relate करना चाहिए तभी आपको generally department से आपको allow किया जाता है वरना वो आपको internship के लिए allow नहीं करेंगे तो mostly ऐसा ही होता है कि जब internship offer होती है तो आपके department से related company में ही offer होती है आप क्या करते हैं आप उस company के लिए particularly काम करना चालू कर देते हैं और वहाँ पर जो project आप करते हैं उसके आप thesis को college में summation करते हैं तो अगर आप third semester में चले जाते हैं तो आपको एक साल college में कोई भी project नहीं करना होता है आपको company का ही project करना होता है पर बहुत सारे बच्चों क्या होता है फोर्ट semester से internship मिलती है तो वह third semester में कोई lab project करते हैं अपने छोटा सा project रहता है या small सा project रहता है उसको वह एक 6 मिलत में complete कर लेते हैं और four semester में अपनी internship complete करने चले जाते हैं जो बच्चे दो अलग-अलग project करते हैं third semester में और four semester में उन दौनों को अलग-अलग thesis submission करना पड़ता है thesis का मतलब होता है आपको पूरा जो आपने lab work किया है उसको पूरा written form में आपको submission करना होता है जिसमें experiment result इसके उपर मैं already एक video लेकर आँ हूँ कि वो आपको कैसे बनानी है वो कैसे दिखती है दूसरी चीज़ आती है जो लोग पूरे throughout एक ही project करते है बोलो क्या करते है अपने third semester में partial thesis submission करते है जब four semester complete करते हैं तो full thesis submission करते हैं इस तरीके से ये देखिए पूरे mtech के project होते है मैं आपको ये बताऊंगा आपका जो area of interest है आप जो professor choose करने वाले हैं उनके area of interest से match करना चाहिए बहुत important होना चाहिए आपके जो thought processes से match करना चाहिए आपका जो guide के through relation होगा वो बहुत ज़्यादा close हो जाता है तो ये relation काफी अच्छा होना चाहिए और ये maintain रहना चाहिए ये बहुत बड़ा factor होता है mtech project के दोरान तो आसा करता हूँ आप लोग को ये वीडियो काफी अच्छा लगाओगा और मैंने आपको अपनी पूरी information mtech project से related दे पाईयोगी अगर मैंने दे पाईयोगी है तो वीडियो को like करिएगा वीडियो को share करिएगा और चैनल को subscribe जलू कर दीजेगा और ऐसे ही बहतरीन वीडियो के लिए बने रहें जुडे रहें देखते रहें सिद्धार्ट लाइफ सिद्धार्ट सुकला के साथ नमाज़गी